दोस्तों, हमारी एक नई वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की हम जो वैकेंसी लेके आए हैं ये इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से लेके आए हैं। तो कंप्लीट डिटेल्स आप जानेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, ये जो मेनली वैकेंसी आई है IOCL में जूनियर इंजीनियर का फॉर्म आया हुआ है, तो कंप्लीट हम इस वीडियो में इसके बारे में जानेंगे। दोस्तों, इसकी फॉर्म भरने की लिंक ये वाली वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी, तो आप यहाँ पे आकर वैकेंसी के बारे में सारी डिटेल्स के बारे में जान भी सकते हैं और यहाँ से फॉर्म को अप्लाई भी कर सकते हैं। फॉर्म जो है अप्लाई हो रहा है। इसकी जो अगर हम लास्ट डेट की बात करें फॉर्म की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे इसकी लास्ट डेट जो है सात ग्यारह दो हज़ार बीस रखी गई है। सबसे पहले IOCL के इसके वैकेंसी के बारे में बात कर लेते हैं। तो Indian oil corporation limited IOCL एक जो है पब्लिक सेक्टर यूनियन है। इसमें जो वैकेंसी आई है वो रिफाइनरी डिवीज़न में आई है और ये जो पोस्ट आई हैं ये जेई की पोस्ट हैं, जूनियर इंजीनियर की पोस्ट हैं। इसमें जो आई है पोस्ट यहाँ पे जूनियर जो है जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट्स की वैकेंसी आई है और जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट मैकेनिकल के लिए वैकेंसी आई है और जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए, जूनियर इंजीनियर क्वालिटी के लिए। अगर हम पोस्ट की बात करें तो यहाँ पे जो junior engineer assistant production department में जो वैकेंसी आई है, यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल उनचास पोस्ट की वैकेंसी है। और junior engineer assistant mechanical fitter cum rigger department में आई है, तीन पोस्ट है। और यहाँ पे junior engineer assistant instrument instrumentation के लिए जो वैकेंसी आई है चार पोस्ट के लिए और जूनियर क्वालिटी कंट्रोल के लिए एक पोस्ट के लिए। तो ज़्यादा अगर पोस्ट है तो मेनली आपको यहाँ पे देखना है एक सौ एक वाली जो उनचास पोस्ट की वैकेंसी है। इसमें ओबीसी के लिए तेरह पोस्ट, टोटल उनचास पोस्ट की वैकेंसी आई है। अब इसके बारे में और बात करते हैं कि कैसे कैसे आपको क्या क्या करना है, कौन कौन फॉर्म को भर सकता है। अब आगे बात करते हैं क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। तो आप देख सकते हैं कि एलिजिबिलिटी के लिए मैं इसे जूम करता हूं। सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो एलिजिबिलिटी है जूनियर इंजीनियर प्रोडक्शन के लिए, जिसमें पोस्ट ज़्यादा थी उसमें उसकी बात कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे पोस्ट कोड एक सौ एक के लिए यहाँ पे मांगा है तीन साल का डिप्लोमा किसमें होना चाहिए, chemical refinery and petrochemicals engineering या तो बीएससी मैथ्स फिजिक्स केमिस्ट्री या तो industrial chemistry from a recognise institute. तो यहाँ पे तीन साल का डिप्लोमा क्या है, केमिकल रिफाइनरी, तीन साल का डिप्लोमा इन केमिकल, या तो केमिकल में डिप्लोमा हो या तो रिफाइनरी एंड पेट्रोकेमिकल मतलब केमिकल इंजीनियरिंग में हो या तो रिफाइनरी एंड पेट्रोकेमिकल इंजीनियरिंग में हो या तो बीएससी मैथ्स से हो जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री हो या तो केमिस्ट्री से भी हो, तो फॉर्म को आप भर पाएंगे। तो यहाँ पे जो है आपकी जो फिफ्टी परसेंट मार्क्स होने चाहिए उसमें मांगा गया है जो है आपके जो है डिप्लोमा में, और ओबीसी वालों के लिए फोर्टी फाइव परसेंट। तो बीएससी वाले भी फॉर्म को भर पाएंगे, ध्यान में दीजिएगा। अब इसकी बात करते हैं जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट के लिए। इसमें जो है तीन साल का डिप्लोमा जो है मैकेनिकल में मांगा गया है। इसकी पोस्ट हालांकि बहुत ही कम है, तो इसको आप ध्यान में दे सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, अगर और चीज़ों के बारे में। तो यहाँ पे मैं ऊपर जाता हूँ और इसको थोड़ा सा मैं जूम कर लेता हूँ। तो अब तीसरी पोस्ट जो थी जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए, इसमें तीन साल का डिप्लोमा मांगा गया है। तो इसमें किसमें मांगा गया है? Instrumentation, instrumentation and electronics, instrumentation and control engineering में ये डिप्लोमा मांगा गया है। अब बात करते हैं कि जो है इसमें वो मांग एक्सपीरियंस कितना मांगा गया है उसके बारे में बात करते हैं। तो एक्सपीरियंस के बारे में हम यहाँ पे फिर से आते हैं वैकेंसी पे, तो इसको मैं जूम करता हूँ। तो यहाँ पे देखिए एरिया ऑफ एक्सपीरियंस यहाँ पे लिखा हुआ है एक सौ एक पोस्ट के लिए जो प्रोडक्शन वाली आई थी, यहाँ पे लिखा है मिनिमम वन ईयर आप post qualification experience in in operation rotating shift of pump house, fired heater, compressor, distillation column, reactor, heat exchanger in a petrochemical refinery. मतलब क्या कहना है इनका कि एक साल का डिप्लोमा होना चाहिए पेट्रोकेमिकल रिफाइनरी में, जिसमें आप जो है जो है रोटेटिंग शिफ्ट पे काम किए हों, पंप रोटेटिंग शिफ्ट मतलब जैसे शिफ्ट जो है रोटेट होती है, जैसे कि नाइट शिफ्ट और ये दिन वाली लगती है। पंप हाउस में, फायर्ड हीटर में, कंप्रेसर में, डिस्टिलेशन कॉलम में, रिएक्टर में, हीट एक्सचेंजर में यदि आप जो है एक्सपीरियंस है तभी आप फॉर्म को भर पाएंगे। आगे बढ़ते हैं, इसमें जो है क्या क्या और चीज़ें हैं, तो ये मेन हाईलाइट मैं बता दिया। अब आगे बढ़ते हैं इसकी फ़ीस वगैरह के बारे में। तो यहाँ पे मैं इस पेज पे आ गया हूँ, ये पेज और डिटेल पेज है, इसमें सब कुछ चीज़ें क्लियर रहती हैं। नोटिफिकेशन बहुत बड़ा रहता है तो मेन मेन चीज़ें मैं कवर कर लेता हूँ। अब इस पर आते हैं, इस पर आप भी ऐसे आप भी दे सकते हैं, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। और यहाँ पे दोस्तों देखते हैं I O C L J E का ये फॉर्म है। अगर इसकी फ़ीस की बात करें तो general O B C S C S T के लिए किसी के लिए भी कोई फ़ीस यहाँ पे नहीं रखी गई है। एप्लीकेशन फॉर्म की डेट जो है बारह दस से भरी जा रही है, लास्ट डेट इसकी रखी गई है सात एक यानी सात नवंबर, और फॉर्म को सेंड करने की अट्ठाईस एक भरी गई है, और एग्जाम डेट जो है उनतीस नवंबर को रखा गया है, टेंटेटिव रिजल्ट अठारह दिसंबर। तो देखिए कितना तेज़ काम इनका हो रहा है, काम बहुत तेज़ है। और यहाँ पे फॉर्म को कैसे भरना है यहाँ पे मैंने वो समझा दिया कि किस, कितनी पोस्ट है। यहाँ पे टोटल पोस्ट सत्तावन दिखा रहा है जिसमें सब कुछ जोड़ के। और यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे तो फॉर्म को आप अप्लाई कर पाएंगे। यहाँ पे नेक्स्ट चले जाएंगे तो ये सारी चीज़ें आप किस पोस्ट के लिए क्या क्या अप्लाई कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। फॉर्म को उसके बाद प्रिंट आउट निकाल के आपको भेजना होगा और यहाँ पे सारी चीज़ें दी कैसे कैसे बताई गई हैं कि कैसे कैसे आपको क्या क्या करनी होंगी। तो ये अगर हम कंप्लीट यहाँ पे देखें नोटिफिकेशन में भी, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए ये है कि डेट ऑफ ओपनिंग जो है बारह दस से है और सात ग्यारह को क्लोजिंग है फॉर्म को। लास्ट डेट जो है receipt, last date of receipt of soft copy PDF hard copy of print out of online application form along with supporting documents. तो रिसिप्ट को यहाँ पे last date of receipt of soft copy, hard copy of print out of, of online application from along with ये जो है डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे जो है भेजने हैं। यहाँ पे लास्ट डेट इसकी रखी है। टेंटेटिव डेट जो है उनतीस ग्यारह को है और डिक्लेरेशन ऑफ रिजल्ट इन्होंने ये बताया गया है। अब यहाँ पे इनका कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिया, दिया गया है, आप चाहे तो उनको कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। पानीपत रिफाइनरी में का कॉन्टैक्ट नंबर इनका दिया गया है। अब आगे इसमें बढ़ते हैं कि और चीज़ें हमारे काम की क्या-क्या हैं, वो मैं आपको चीज़ें समझा देता हूँ। तो ये चीज़ें हैं। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो ये सारी चीज़ें रही कंप्लीट। तो यहाँ रही ये जो है वैकेंसी के बारे में डिटेलिंग रही। अगर हम बात करते हैं इसकी पोस्ट के बारे में, तो यहाँ पे पोस्ट के बारे में बता दिया हमने, एक्सपीरियंस वगैरह के बारे में हमने बता ही दिया आपको। और यहाँ पे ये सारी चीज़ें, हालांकि IOCL में दोस्तों ये रिफाइनरी डिवीज़न में अच्छी वैकेंसी आई है। और इसमें अगर हम बात करते हैं बीटेक वालों की, बहुत सारे स्टूडेंट्स के ये सवाल होंगे कि बीटेक वाले भी हमारे चैनल को बहुत ज़्यादा जुड़े हुए हैं, तो क्या वो भर सकते हैं? तो दोस्तों इसमें कुछ बीटेक वालों का नाम नहीं है फॉर्म भरने के लिए, तो इसके बारे में यहाँ पे कुछ नहीं दिया गया है कि आप जो है हायर डिग्री वाले फॉर्म को भर सकते हैं या नहीं। तो यहाँ पे आप अगर आएंगे तो इम्पोर्टेंट इंस्ट्रक्शन पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं कि ये फुल टाइम कोर्स होना चाहिए, जो डिप्लोमा कोर्स होना चाहिए, ये सारी चीज़ें। पार्ट टाइम कोर्स यहाँ पे not eligible हैं। उसके बाद यहाँ पे ये सारी चीज़ें बताई गई हैं। Candidate passing higher professional qualification such engineering graduates और those claiming professional qualification shall not be condition. तो अब यहाँ पे देखिए बीटेक वाले नहीं भर सकते। यहाँ पे पाँच नंबर पे देखेंगे तो लिखा है candidate possessing higher professional qualification such as engineering graduate, मतलब बीटेक वगैरह, M B A, M C A, C A, C S are those claiming possession of a qualification equivalent to the qualification prescribe shall not be consider for any of the above post. मतलब बीटेक वाले फॉर्म को नहीं भर सकते, सीधे सीधे ये यहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो आप ध्यान में दीजिएगा, बीटेक वाले फॉर्म को नहीं भर पाएंगे। तो ये रही कंप्लीट डिटेल्स इस फॉर्म के बारे में, इस वीडियो के बारे में। मुझे उम्मीद है आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। इस वीडियो में इतना है दोस्तों, धन्यवाद।